Welcome to my YouTube channel Englishhub 99। चलिए आज हम स्टार्ट करते हैं इंग्लिश ग्रामर में। इंग्लिश ग्रामर में Tense. Tense का मीन्स होता है काल या फिर हम समय बोलते हैं। यह इंग्लिश ग्रामर का बहुत बेसिक चीज़ें हैं, यह जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए हम इसके डेफिनेशन को देखते हैं। डेफिनेशन का मीन्स होता है परिभाषा। Tenses deal with the time का मीन्स होता है समय, एनी एक्शन कोई कार्य एंड या आर इवेंट। कहने का मतलब ये है किसी भी कार्य का या किसी भी इवेंट, इवेंट का मीन्स होता है घटना, किसी घटना का या किसी कार्य का समय के साथ जो संबंध होता है उसी को हम बोलते हैं Tense. किसी भी कार्य का या फिर घटना का समय के साथ संबंध ही Tense कहलाता है। मतलब यदि किसी के जीवन में जो कार्य हो रहा कर रहा है या कोई घटना उसके जीवन में जो घट रही है उसी को हम बोलते हैं Tense. ये Tense का रियल डिफिनेशन है। चलिए ऑन दिस बेसिस, इसी आधार पर there are three types of tense. Tense तीन प्रकार के होते हैं। पहला हमारा होता है प्रेजेंट Tense, जिसको वर्तमान काल बोलते हैं। कहने का मतलब कोई भी कार्य या कोई भी घटना जो इसी समय में हो रहा है उसको हम प्रेजेंट Tense बोलते हैं। और दूसरा हमारा है पास्ट Tense. पास्ट Tense का मीन्स होता है भूतकाल। भूतकाल का मीन्स होता है कोई भी घटना या कोई भी कार्य जो हम बीते हुए समय में करते हैं वही हमारा पास्ट Tense हो जाता है। और वैसे ही फ्यूचर Tense मतलब भविष्य काल होता है, कोई भी कार्य या घटना जो भविष्य में घटित होती है या होता है उसको हम क्या बोलते हैं, फ्यूचर Tense. इसी के आधार पर जो जैसे प्रेजेंट Tense हो गया उसके भी चार भाग होते हैं, पास्ट Tense हो गया उसके भी चार भाग होते हैं, फ्यूचर Tense हो गया उसके भी चार भाग होते हैं। चलिए पहले इसके पार्ट को देखते हैं। जो प्रेजेंट Tense होता है उसको हम वर्तमान काल बोलते हैं। मतलब प्रेजेंट की अवस्था में कोई कार्य या फिर कोई घटना जो हो रहा है वो चार प्रकार से होता है। पहला हमारा होता है प्रेजेंट इंडिफिनिट Tense. इंडिफिनिट का मीन्स होता है अनिश्चित और प्रेजेंट का मतलब होता है वर्तमान। मतलब इस अवस्था में जो हमारा कार्य होता है या कोई हमारी जो घटना घटित होती है उसको हम बोलते हैं प्रेजेंट इंडिफिनिट Tense. और प्रेजेंट कंटिन्यूअस Tense, कंटिन्यूअस का मीन्स होता है जारी होना या लगातार। कहने का मीन्स ये है प्रेजेंट की अवस्था में इसमें कोई कार्य या कोई घटना क्या रहती है, जारी रहती है। प्रेजेंट परफेक्ट Tense, परफेक्ट का मीन्स होता है पूर्ण। मतलब प्रेजेंट वर्तमान की अवस्था में कोई कार्य क्या हो चुका होता है, पूरा। परफेक्ट का मीन्स ही होता है पूर्ण। और present perfect continuous tense, perfect का मीन्स होता है पूर्ण और कंटिन्यूअस का मीन्स होता है जारी या लगातार। कहने का मतलब ये है कि वर्तमान ही समय में ही कार्य का कुछ भाग पूरा हो चुका होता है, कुछ भाग क्या रहता है, जारी रहता है। यदि कोई मजदूर किसी के घर कार्य कर रहा है तो यदि दो घंटे तीन घंटे कार्य पूरा कर चुका है तो वहाँ पर और कुछ बाकी है तो वहाँ पर कौन सा Tense हो जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस Tense. कुछ कार्य या घटना का कुछ भाग पूरा और कुछ भाग क्या रहता है, जारी रहता है। चलिए हम इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। और इसके पहले हमें ये समझ लेना चाहिए कि प्रेजेंट Tense के चार भाग होते हैं, वैसे ही पास्ट Tense के चार भाग, वैसे ही फ्यूचर Tense के चार भाग। जैसे यहाँ पर हम बोले प्रेजेंट इंडिफिनिट Tense, तो ये प्रेजेंट की जगह हो जाएगा पास्ट इंडिफिनिट Tense, वैसे past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. और वैसे ही हो जाएगा फ्यूचर वाला, future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. चलिए हम इसको एग्जाम्पल के माध्यम से और अच्छा समझते हैं। देखिए, वास्तव में जो सेंटेंस होते हैं, जो वाक्य होते हैं, वे तीन प्रकार से होते हैं। एक होता है सिंपल सेंटेंस जिसमें काम की बात नहीं होती है। दूसरा होता है Tense का सेंटेंस जिसमें काम की बात होती है या कार्य या घटना की बात होती है। और चौथा होता है, तीसरा होता है हमारा मोडाल्स जिसमें सामर्थ्य क्षमता की बात की जाती है। चलिए हम इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। राम एक राजा थे, राम वॉज ए किंग। यहाँ पर कोई कार्य या घटना नहीं हो रहा है, बस एक सिंपल, एक साधारण तरीके से ये बताया जा रहा है कि राम एक राजा थे। उसके पास एक कार था, ही घर था, ही हैज, उसके पास एक घर था, तो ही हैड अ होम। तो यहाँ पर कोई कार नहीं हो रहा, बस इसके बारे में बात हो रही है, उसके पास एक घर था। वैसे ही अब देखिए, ये हमारा सिंपल सेंटेंस था, मतलब साधारण वाक्य था। लेकिन अगला, she was learning a lesson, वह एक पाठ याद कर रहा था। लर्निंग का मीन्स होता है याद करना, वह एक पाठ याद कर रहा। जैसे लर्न, लर्न का मतलब होता है याद करना, इसका मतलब कार्य, जैसे पढ़ना, लिखना, हंसना, गाना, नाचना, रोना, हंसना, सुनना, ये सभी हमारे किस में आते हैं, कार्य में। और जहाँ कार्य या घटना की बात होगी वो हमारा सेंटेंस Tense का सेंटेंस हो जाएगा। She was learning a lesson, वह एक पाठ याद कर रहा था, याद कर रही थी, तो ये हमारा क्या हो गया, यहाँ पर एक कार्य हो रहा है पाठ याद करने का, इसलिए हमारा कौन सा सेंटेंस हो जाएगा, Tense का। और जो Tense का सेंटेंस होता है इसमें कार्य की या घटना की हमेशा बात होती है। ही विल मिस यू, वह आपको याद करेगा। यहाँ पे मिस का मीन्स होता है याद करना। याद करना भी क्या होता है, हमारा कार्य होता है। मतलब मन में यदि हम किसी को याद कर रहे हैं तो वो हमारा क्या होगा, कार्य। ही विल मिस यू, वह आपको याद करेगा। तो यहाँ पर याद करना हमारा क्या हुआ, कार्य। और इसके पहले मैंने आपको क्या बताया कि जो Tense के सेंटेंस होते हैं उसमें हमेशा कार्य की बात होती है।
वैसे ही आगे हम एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। May I come in sir, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? सर का मीन्स होता है श्रीमान। तो यहाँ पर जो मोडाल्स के होते हैं may, can, could, may, might, must, should, ये सभी मोडाल्स के सेंटेंस होते हैं जहाँ पर ये आ जाते हैं। May I come in sir, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? वैसे ही you can go, तुम जा सकते हो। तो मे, कैन, ये सभी मोडाल्स के सेंटेंस होते हैं। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा कि जो सेंटेंस होते हैं जनरली थ्री टाइप्स के होते हैं। पहला सिंपल सेंटेंस जिसमें काम की बात नहीं की जाती है, दूसरा Tense का सेंटेंस जिसमें हमेशा कार्य की बात होती है, और तीसरा होता है हमारा मोडल्स जिसमें सामर्थ्य क्षमता की बात की जाती है।